फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल, आपका राशिफल। इस राशि में बात, राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की। साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे, आपका lucky number, lucky colour, lucky direction, lucky time बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके लाइफ की किसी खास प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है मंगलवार का, तारीख है 19 अप्रैल 2022, वैशाख कृष्ण तृतीया पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा टू, लकी कलर रहेगा व्हाइट, लकी डायरेक्शन रहेगी वायव्य यानी कि नॉर्थ वेस्ट। राहु काल रहेगा शाम को तीन पैंतीस से लेकर शाम को पाँच बजकर बारह मिनट तक। भद्रा रहेगी सुबह छः बजकर एक मिनट से लेकर शाम में चार अड़तीस तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा रात को नौ बजकर पचास मिनट से लेकर रात को ग्यारह बजकर बीस मिनट तक। ये विशेष मुहूर्त है चंद्रोदय का भी और गणपति के पूजन का, क्योंकि विशेष क्या है, विकट संकष्टी चतुर्थी है, भगवान गणपति का विशेष दिन है, इसे ही अंगारक चतुर्थी भी कहा जाएगा। और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो भी विकट संकष्टी चतुर्थी से ही जुड़ा हुआ है। कर्जों से मुक्ति आपको कैसे मिलेगी ये आपको बताएंगे स्पेशल उपाय में, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में। आलस्य से बचकर रहें, दफ्तर के काम में रुकावट आएगी, आर्थिक निवेश से लाभ होगा, बुरी आदतों पर काबू रखें, घरेलू काम निपटाने में सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि पानी में नींबू और शहद मिलाकर पिएं। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। नौकरी में प्रमोशन के योग हैं, कारोबारी लाभ के योग हैं, खास काम में परिजन सहयोग देंगे, संतान से सुख मिलेगा, सामाजिक आयोजन में भाग लेंगे। उपाय ये करें कि थोड़ा सा सिंदूर जल प्रवाह करें। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। साझेदारी से लाभ के योग हैं, कारोबारी यात्रा सफल रहेगी, करियर में तरक्की के मौके मिलेंगे, पारिवारिक विवाद के योग हैं, दाम्पत्य में मधुरता रहेगी। उपाय ये करें कि तांबे के पात्र में पानी भरकर दक्षिण दिशा में रखें। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज की तारीफ होगी, मन में उत्साह बढ़ेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, कानूनी मामले में सफलता मिलेगी, बाहर के खान पान से बचें। उपाय ये करें धर्मस्थल में मिठाई चढ़ाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। कारोबारी साझेदारी से लाभ होगा, रचनात्मक कामों में रुचि बढ़ेगी, रुके हुए काम समय पर पूरे होंगे, निवेश से लाभ होगा, पारिवारिक संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि सिक्के पर लाल चंदन लगाकर पर्स में रखें। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। कारोबारी स्थिति ठीक रहेगी, परिवार में तनाव से चिंता बढ़ेगी, जीवन साथी के सेहत की चिंता रहेगी, रोजमर्रा के काम पूरे होंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी। उपाय ये करें कि कीमती जेवरात लाल कपड़े में बांध कर रखें। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। कारोबार में विस्तार के योग हैं, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, संतान के कारण मन परेशान रहेगा, काम में लापरवाही करने से बचें, वाहन सुख के योग हैं। उपाय ये करें कि किसी भिखारी को मसूर दान करें।
आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कारोबार में लाभ के योग हैं, पारिवारिक समस्या हल होगी, खर्चों में बढ़ोतरी होगी, शेयर बाजार में निवेश करने से बचें, निजी रिश्तों में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार मीठे चावल खाएं। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। आर्थिक लक्ष्यों की पूर्ति होगी, करियर में तरक्की के मौके मिलेंगे, विदेश से आर्थिक लाभ के योग हैं, मनचाही सफलता मिलेगी, पारिवारिक मतभेद के योग हैं। उपाय ये करें कि सिंदूर से क्रीम लिखकर पूजा घर में चढ़ाएं। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। पारिवारिक जिम्मेदारी बढ़ेगी, संतान से खुशखबरी मिलेगी, खास मामलों में बड़ा फैसला लेंगे, मित्रों के साथ में घूमने फिरने जाएंगे, कारोबार में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि बेसन से बनी मिठाई खाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कामकाज में आलस्य महसूस करेंगे, रुके हुए कामकाज पूरे होंगे, कारोबार में धन लाभ के योग हैं, पराक्रम में बढ़ोतरी होगी, दिनचर्या में बदलाव लाएंगे। उपाय ये करें कुंभ राशि वालों की पूजा घर में चमेली के तेल का दीपक कराएं, जलाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। हर काम सोच समझ कर करें, सामाजिक समारोह में भाग लेंगे, शत्रु पक्ष से सावधानी बरतें, समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, पुराने रोग उभरने के योग हैं। उपाय ये करें कि गाय को गुड़ खिलाएं। तो दोस्तों अब समय आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो आपको कर्जों से मुक्ति दिलाएगा। देखिए खास दिन है, विकट संकष्टी चतुर्थी है और मंगलवार के दिन चतुर्थी पड़ने के कारण यह अंगारक चतुर्थी भी है, विशेष दिन बन गया है। और ऐसे में भगवान गणपति का पूजन जरूर करें, गणेश जी का पूजन करें और गणपति पर बिल्वगिरी पर बिल्वगिरी पर सिंदूर लगाकर गणेश जी पर चढ़ाएं। और जो चढ़ावी जो सामग्री है, जो बिल्वगिरी है, उसे लाल कपड़े में बांधकर घर की दक्षिण दिशा में स्थापित कर दें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कर ले। मंत्र है ओम दुर्वा बिल प्रियाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, कर्जों से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।